Hello everyone, welcome to Thrive Institute of Education online classes. और मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक ऐसा सिलेबस जो जनरली आपकी स्पीकिंग को बहुत स्ट्रॉन्ग कर सकता है, काफ़ी काम आ सकता है, काफ़ी मदद कर सकता है, क्योंकि ये बहुत छोटे छोटे चैप्टर होते हैं। मैं आपको शुरू से कहता आ रहा हूँ कि मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं आपको छोटे और ईजी चैप्टर कराऊँ जो जल्दी से जल्दी कवर भी हो सकें और जल्दी जल्दी आप इसको स्पीकिंग में यूज़ करके अपनी इंग्लिश को और भी ज़्यादा इंप्रेसिव कर सकें, अच्छी बना सकें। लेकिन मैं आज एक बात और बोलना चाहता हूँ कि मैं यूट्यूब पे बहुत लंबे समय से नहीं था, आई I mean mean, मैं यूट्यूब में कोई मेरा इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन जब मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाने लगा तो ऑलमोस्ट मुझे 20 साल हो गए इस इंडस्ट्री में क्लासेस लेते लेते। लेकिन जब मैं यूट्यूब पे आया तो मुझे लगा कि ऐसे बहुत सारे लोगों की हम मदद कर सकते हैं जिनको अच्छी क्लासेस नहीं मिल पाती हैं या फिर उनको उन पे अच्छी क्लासेस लेने के लिए फ़ी तक नहीं है। तो जब ये क्लासेस लेने लगा और जब मुझे बच्चों का रिस्पॉन्स मिलने लगा, बच्चों ने अपने अपने व्यू शेयर किए तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं इस तरह की वीडियो आपके लिए बनाता जाऊँ, जल्दी जल्दी आपको अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाता जाऊँ और नई नई अपडेट्स, नई नई वीडियो के साथ आपकी इंग्लिश को जल्दी जल्दी इंप्रूव भी करता जाऊँ। तो मैं लाता जाऊँगा नई नई वीडियो और आप हमारे साथ ज़रूर बने रहना। आज जो चैप्टर मैं आपको कराने वाला हूँ इस सिलेबस का नाम है लेट अलोन। लेट अलोन बहुत ही काम का सिलेबस है जो जनरली स्पीकिंग में काफ़ी काम आता है। तो ये चैप्टर कैसे इस्तेमाल होता है, इसका यूज़ कैसे करते हैं, चलिए इस बारे में बात करते हैं, देखते हैं। आइए शुरू करते हैं आज के सिलेबस के बारे में बात। लेट अलोन, देखिए लेट अलोन बहुत ही काम का सिलेबस है। जनरल यूज़ में, जनरल स्पीकिंग में इसका काफ़ी यूज़ होता है, काफ़ी बोला जाता है। ये किस तरह से काम करता है बात करते हैं। लेट अलोन का प्रयोग तो छोड़िए अथवा तो दूर की बात है, जैसे वाक्यों में प्रयोग किया जाता है। जैसे सुना ही होगा आपने, वह मुके वह मुकेश को भी पीट नहीं सकता, राकेश तो दूर की बात है, है ना। इस तरह के वाक्य आपने सुने होंगे। तो इसमें इसमें इस्तेमाल होता है। और एक खास एक खास बात आपको ध्यान देनी है, खास बात जो वो ये है कि लेट अलोन का प्रयोग नकारात्मक यानी कि नेगेटिव वाक्यों के बाद होता है, यानी ये हमेशा नेगेटिव सेंटेंसेस के बाद इस्तेमाल किया जाता है। इसका रूल बड़ा इजी सा है, आपको रूल समझना है। रूल देखिए क्या है। मेन सेंटेंस जिसको भी हम यूज़ करते हैं वो हमारा मेन सेंटेंस है, वो लगाना है, प्लस में लेट अलोन लगाना है और प्लस में रिमेनिंग पार्ट, जो भी हमारा रिमेनिंग टेंस का पार्ट बचता है हमें उसको जोड़ देना है, यानी जो भी चैप्टर है। बात समझे? यानी कुछ नहीं, कुल तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। मेन सेंटेंस जिसको हम लगा रहे हैं, लेट अलोन, प्लस में रिमेनिंग पार्ट ऑफ टेंस जो भी बचता है उसको जोड़ देना है। तो करना कैसे है इसको देखते हैं। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे मैंने अभी बताया था आपको, वह मुकेश को भी नहीं पीट सकता, राकेश तो दूर की बात है। तो कैसे बनेगा? He can not even beat Mukesh let alone Rakesh. बात समझ आई आपको? बिल्कुल ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं।
मान लीजिए मैं कहता हूँ, अखबार तो छोड़िए, मैं किताबें भी नहीं पढ़ता हूँ। अखबार तो छोड़िए, मैं किताबें भी नहीं पढ़ता हूँ, तो ये कैसे बनेगा? तो पहला वाक्य हमारा अखबार तो छोड़िए, मैं पता किताबें भी नहीं पढ़ता हूँ, तो मैं करना क्या है, I don't even read books let alone newspapers. बिल्कुल सही, I don't even read books let alone newspapers. बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट, तीन चीज़ों को जोड़ना सेंटेंस हमारा बन जाएगा। चलिए और बात करते हैं। मान लीजिए मैं कहता हूँ नौकरी तो छोड़िए, वह खुद को काम भी नहीं करेगा। नौकरी तो छोड़िए, वो खुद का काम भी नहीं करेगा। अब खुद का काम नहीं करेगा मतलब वो कुछ भी नहीं, ये भी नहीं कर सकता, वो भी नहीं करेगा, दोनों चीज़ नहीं, नेगेटिव बात है इसके लिए। तो he won't do his own work let alone job, है ना, बहुत ईजी है। मेरे भाई ने, एग्जाम्पल ले रहे हैं हम, मेरे भाई ने मेरी मदद नहीं की, दोस्त तो दूर की बात है। तो my brother did not help me let alone friends, है ना। कितना सिंपल सा वाक्य है, कुछ नहीं करना है, बस आपको लेट एक सिंपल वाक्य जोड़ना है, लेट अलोन लगाना है, उसके बाद रिमेनिंग पार्ट ऑफ टेंस जो भी जोड़ना है, बहुत सिंपल सा वाक्य है ना। चलिए आपको समझ आ गया होगा, आई होप, मैं यही उम्मीद करता हूँ।
ठीक है, ये था हमारा लेट अलोन, कितना आसान सा चैप्टर था, लेकिन इन छोटे छोटे चैप्टर की नॉलेज ना होने की वजह से कई बार हम फंस जाते हैं और सेंटेंस नहीं बना पाते। तो अब मैं सिर्फ ये कहूँगा, जब आपको ये चैप्टर पता लग ही गए हैं, आपको पता है कि स्पीकिंग कैसे करना है, कैसे इसको रिटर्न में यूज़ करना है, तो चलिए अब आपकी टर्न है, प्रैक्टिस करिए ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा, आपने वीडियो देखी और भूल गए, नहीं। अगर आपने वीडियो देखी और आपने छोड़ दिया तो विश्वास करो कुछ दिनों के अंदर ये चैप्टर आपके माइंड से बिल्कुल निकल जाएगा। तो ज़रूरी है कि आप प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस कर लेंगे एक दो दिन की प्रैक्टिस और हमेशा के लिए आपको ये याद रहेगा। अगर आप स्पीकिंग में यूज़ कर पाते हैं तो जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ स्पीकिंग वाले कॉन्सेप्ट के फॉर्मेट की बात करता हूँ, अगर आपने स्पीकिंग में यूज़ करा तो विश्वास करिए आप जल्दी से भूलेंगे भी नहीं कभी इसको। तो ये हमारी आज की क्लास थी, अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इसी से मिलते हैं आपको हमारी नई वीडियो के अपडेट्स, जो भी नई नई वीडियो आने वाली है। और मैं अभी इसी वीडियो में मैंने कहा था कि मैं नई नई वीडियो लाता जाऊँगा और आपकी हेल्प करता जाऊँगा। तो जब जब तक के लिए बाय बाय।